नमस्कार दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों हमारे इस वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो पर आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो को आप फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिएगा और आप यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि जो भी वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुंचेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम कृषि रोड मैप के बारे में चर्चा करेंगे, क्योंकि ये स्टेट के लिए जो कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई किए हैं तो एग्जाम बहुत जल्द होने वाला है, एक महीना से भी कम हो सकता है कि आपको समय दिया जाए, तो तैयारी में जी जानकर लग जाइए। अगर स्टेट क्वालिफाई करना है, फॉर्म आप अप्लाई किए हैं तो तो कृषि रोड मैप बहुत इंपॉर्टेंट है इस एग्जाम के लिए, कम से कम एक दो क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, तो इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो कृषि रोड मैप जो बिहार का ये बनता है, ये पाँच सालों के लिए बनता है और पाँच सालों में कृषि के क्षेत्र में क्या-क्या विकास करना है वो कृषि रोड मैप में दर्शाया जाता है, फिर उसी के हिसाब से ये काम होता है। तो एक एक करके चर्चा कर लेंगे। अभी तक जो है चार कृषि रोड मैप बन चुका है, अभी जो है चौथा कृषि रोड मैप है वो एक अप्रैल से लागू किया गया है दो हज़ार तेईस से। तो एक एक करके हम चर्चा कर लेते हैं कि क्या उसकी विशेषता है, कब से कब तक ये चला है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, जो प्रथम कृषि रोड मैप था वो 2007 से 31 मार्च 2012 तक ये चला था। इस कृषि रोड मैप में बीज ग्राम योजना और मुख्यमंत्री तीव्र बीज विस्तार योजना को लाया गया था, जो कि बहुत ही सफल रहा और आज भी ये योजना चल रहा है। जो कृषि विभाग का जो योजना है बीज वितरण का, तो उसमें ये अभी भी चल रहा है बीज ग्राम योजना और मुख्यमंत्री तीव्र बीज विस्तार योजना। तो यहाँ पे कृषि रोड मैप टू के देख लेते हैं। तो एक अप्रैल दो हज़ार बारह से इकतीस मार्च दो हज़ार सत्रह तक यह जो है कृषि रोड मैप चला था। और इसमें जो है बिहार के कम से कम एक व्यंजन को हर भारतीय के थाली में पहुंचाना इसका मुख्य उद्देश्य था। तो इसमें से ज़्यादा कोई नहीं पूछेगा, ये डेट पूछ सकता है कि कब से कब तक चला था, जो पिछला है। और चौथा बहुत इंपॉर्टेंट है, तो चौथा के बारे में पूरा डिटेल से पढ़ लेंगे। तो चलिए तीसरा कृषि रोड मैप के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो जो कृषि रोड मैप जो थर्ड था ये 2017 से लेकर के 2022 तक ये चला था। तो 2022 तक चला था। इस इस रोड मैप का उद्घाटन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा किया गया था बापू सभागार पटना में। तो हरी खाद एवं जैविक खेती के बदौलत बिहार को आगे बढ़ाना है, यही संकल्प जो है लेकर के ये जो है इस कृषि रोड मैप में काम किया गया था। रासायनिक खाद को कम करने का प्रयास जो है किया गया, इसीलिए हरी खाद और जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए तरह तरह की योजनाएं जो है किसानों के लिए लाया गया इसमें। और इसमें निर्यात को बढ़ावा देने के लिए भी बल दिया गया कि इसमें जो है हम आत्मनिर्भर तो बनेंगे ही और निर्यात भी कृषि उत्पादों का करेंगे।
तो यहाँ पे चौथा कृषि रोड मैप बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ध्यान से देखिए कि अभी जो कृषि रोड मैप चल रहा है वो चौथा चल रहा है। तो इसका अवधि जो है एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से इकतीस मार्च दो हज़ार अट्ठाईस तक है। एक दशमलव छः लाख छः दो लाख करोड़ रुपया खर्च कृषि विकास कार्यों में होगा। माने इस जो कृषि रोड मैप को तैयार किया गया है इसमें जो है एक दशमलव छः दो लाख करोड़ रुपया खर्च किया जाएगा कृषि के विकास के लिए अलग अलग योजनाओं के माध्यम से। और इसमें कहा जा रहा है कि 350 लाख पौधे लगाने का लक्ष्य रखा गया है पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के माध्यम से। ठीक है, और अगला ये पॉइंट है, एक लाख हेक्टेयर मृदा जल का संरक्षण तथा 1500 हेक्टेयर मीटर जल संचयन का क्षमता की गार्लैंड ट्रेंच निर्माण का लक्ष्य रखा गया है। और क्या रखा गया है इसमें लक्ष्य, आगे देख लेते हैं। इस रोड इस रोड मैप में 12 विभागों को सम्मिलित किया गया है, जिसमें से एक पर्यावरण एवं वन एवं पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन विभाग है। टिश्यू कल्चर आधारित विभिन्न पौधों के उत्पाद पर जोर दिया गया है इस रोड मैप में। और मोटा अनाज की खेती को बढ़ावा दिया जाएगा, ये भी जो है इस रोड मैप में कहा गया है। तो मोटा अनाज की खेती के लिए किसानों को अनुदान दर, अनुदानित दर पर बीज जो है उपलब्ध कराया जाएगा, ये चीज बात कहा गया है। और अगला पॉइंट है कृषि रोड कृषि बाजार के विकास पर जोर दिया जाएगा। एग्रीकल्चर मार्केटिंग पे भी बहुत जोर दिया गया है इस जो है योजना, इस योजना में। एग्रीकल्चर ड्रोन सम्मिलित किया गया है। एग्रीकल्चर ड्रोन के बारे में आप लोग जानते होंगे, जो कि ड्रोन के माध्यम से खेतों में दवा का स्प्रे किया जाता है। तो एग्रीकल्चर ड्रोन पे इसमें जो है सब्सिडी 90% सब्सिडी के लिए इसमें प्रस्तावित हुआ है कि किसानों को 90% अनुदान पर जो है एग्रीकल्चर ड्रोन दिया जाएगा। तो अगले स्कीम में जो है अगले सीजन में हो सकता है ये लंच हो जाए। आगे चल के देख लेते हैं। हरी, अगला पॉइंट है हरी चादर योजना के तहत ढैंचा एवं मूंग बीज का वितरण। तो हरी चादर योजना एक चल रही है, इसी कृषि रोड मैप के माध्यम से जो है इसको ऐड किया गया है। तो हरी चादर योजना में एक बता दें कि ढैंचा ढैंचा और मूंग मूंग का बीज जो है, मूंग बीज 50% अनुदान पर किसानों को अनुदान पर किसानों को दिया जा रहा है, ताकि हरी खाद को बढ़ावा दिया जा सके। तो दोस्तों ये रहा मेन मेन पॉइंट जो है कृषि रोड मैप फोर्थ के बारे में। तो इसको आप लोग नोट बना लीजिए और इसी में से कहीं ना कहीं हो सकता है एक क्वेश्चन लड़ जाए, हो सकता है ये अवधि आपसे पूछ ले कि कब से कब तक ये चला। तो एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से इकतीस मार्च दो हज़ार अट्ठाईस तक ये चलेगा, इसका अवधि है। ये टोटल कितना खर्च होगा ये भी आप लोग देख लीजिएगा, कहीं हो सकता है ये उठा के डाल दे। कितने सालों का कृषि रोड मैप है होता है ये भी आपसे पूछा पूछा जा सकता है। तो पाँच सालों का होता है, पाँच वर्ष का होता है। सीक्वेंस आप लोग यहाँ याद कर लीजिएगा, दो हज़ार सात से लेकर के अट्ठाईस तक कौन सा कृषि रोड मैप कब कब से कब तक चला था, डेट आप पूछा जा सकता है। तो दोस्तों वीडियो के यहीं अंत करते हैं। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को दबा दीजिएगा और महत्वपूर्ण तथ्य को लेकर के आएंगे जो एग्रीकल्चर के क्षेत्र में जो बिहार से प्रश्न बनते हैं। तो आप लोग हमारे साथ जुड़ जाइए, फिर कल एक वीडियो लेकर के आएंगे। तो thank you so much watching for this video.